Welcome everyone. आज हम लोग Research Aptitude का जो पहला चैप्टर कर रहे थे इंट्रोडक्शन, वो हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। तो आपको अगर पीडीएफ डाउनलोड करना है तो टेलीग्राम चैनल Impactica Klasse जाके आप ये जो लेक्चर का पीडीएफ है उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज देख लेंगे, आज लास्ट चैप्टर है। तो सबसे पहले पढ़ेंगे हम लोग कलेक्टिंग द डाटा। तो जैसे स्टेप्स पढ़ रहे थे, स्टेप्स ऑफ Research, उसमें कुछ पार्ट हम लोग ने कल किया था और आज हम लोग कंप्लीट करेंगे इसको। तो आज पढ़ेंगे collecting the data, execution of project, analysis of data, hypothesis testing, generalization and interpretation, preparation of report और आखिर में पढ़ेंगे क्राइटेरिया ऑफ गुड Research। तो चलिए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे कलेक्टिंग द डाटा। लिख देते हैं, एक सेकेंड। तो कलेक्टिंग द डाटा का मतलब क्या है कि डाटा कलेक्शन। इससे पहले हम लोग ने पढ़ा था कि कहाँ से डाटा कलेक्ट किया जाता है और कैसे हम लोग डाटा कलेक्ट कर सकते हैं। तो अभी देखेंगे डाटा कलेक्शन। डाटा कलेक्शन मतलब क्या होता है, जो इंफॉर्मेशन हम लोग कलेक्ट करते हैं उसी को कहा जाता है आपका डाटा कलेक्शन। अब ये जो डाटा होता है रिसर्चर के लिए, तो ये दो टाइप के डाटास होता है। रिसर्चर जो भी डाटा कलेक्ट करते हैं वो दो टाइप के डाटा होता है। पहला टाइप होता है आपका प्राइमरी डाटा और दूसरा टाइप होता है आपका, दूसरा टाइप है आपका सेकेंडरी डाटा। सेकेंडरी डाटा। तो इनमें आप डिफरेंस हम लोग समझेंगे। प्राइमरी डाटा क्या होता है, जो डाटा आप खुद से कलेक्ट करते हो, जो भी इंफॉर्मेशन होता है Research के लिए वो आप खुद से कलेक्ट करते हो, उससे कहा जाता है प्राइमरी डाटा। जैसे आप लोगों से बात करते हो, इंटरव्यू करते हो, फिर लोगों के घर में जाके उनसे क्वेश्चंस पूछते हो, जो भी डाटा हम लोग खुद से कलेक्ट करते हैं उससे कहा जाता है प्राइमरी डाटा। और सेकेंडरी डाटा क्या है? सेकेंडरी डाटा है जो भी डाटा हम दूसरे सोर्सेज से अवेलेबल करते हैं। जैसे हो गया आपका इंटरनेट, जैसे हो गया आपका इंटरनेट, बुक्स, न्यूज़पेपर, आर्टिकल्स, ये सब क्या हो गया? Secondary data. सेकेंडरी डाटा क्या है? मतलब किसी ने कलेक्ट किया था डाटा को, जो प्राइमरी डाटा था उससे मैं इंफॉर्मेशन ले रहा हूँ, तो वो क्या हो जाता है? वो हो जाता है मेरा सेकेंडरी डाटा। अब बात करेंगे हम लोग प्राइमरी डाटा के। प्राइमरी डाटा का मतलब क्या होता है? जो इंफॉर्मेशन हम लोग खुद से कलेक्ट करते हैं, जो इंफॉर्मेशन पहले से प्रेजेंट नहीं था पर हम लोग उसे खुद से कलेक्ट करते हैं, फॉर्मेट करते हैं और उसे प्रेजेंट किया जाता है। तो प्राइमरी डाटा का एग्जाम्पल क्या है? पहला है ऑब्जर्वेशन। ऑब्जर्वेशन, जब आप कुछ ऑब्जर्व करते हो, कुछ देखते हो और उससे डाटा कलेक्शन होता है। जैसे कि मान लीजिए आप देखते हो कि किसी जंगल में पहले बहुत सारे टाइगर्स थे, पर अभी टाइगर्स का पॉपुलेशन जो है वो कम हो गया है। तो ये हो गया आपका प्राइमरी डाटा। क्यों? क्योंकि आपने देखा, ऑब्जर्व किया और फिर उस डाटा को नोट डाउन किया। इसके बाद आते हैं थ्रू पर्सनल इंटरव्यू। तो आप लोगों के इंटरव्यू तो टीवी में बहुत सारे देखते हो, जो इंटरव्यूज होते हैं वहां पर लोग अपने एक्सपीरियंस शेयर करते हैं, वो कैसे थे कैसे नहीं थे, उनका बैकग्राउंड क्या था, एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या था, ये सब भी डाटा होता है जो डाटा कलेक्ट किया जाता है। तो ये क्या हो गया, ये भी हो गया a type of primary, primary data collection, जो कि आपका पर्सनल इंटरव्यू। फिर आता है टेलीफोनिक इंटरव्यू, ये भी सेम हो गया, वही इंटरव्यू हो गया जो कि हम सामने बैठ के नहीं करते बट ओवर द टेलीफोन किया जाता है, तो वही हो गया टेलीफोनिक इंटरव्यू। फिर होता है मेलिंग द क्वेश्चनर्स। बहुत टाइम में क्या होता है इंटरव्यू में, मतलब जब हम लोग रिसर्च करते हैं तब क्या होता है, ये पॉसिबल नहीं होता है कि इंडिविजुअल लोगों के पास जाए, उनके पास जाके क्वेश्चन पूछा जाए, क्योंकि वो बहुत दूर रह सकते हैं, फॉरेन में रह सकते हैं, पर उनसे हम लोग को डाटा कलेक्ट करना होता है। तो क्या किया जाता है, जो हम लोग का मेल आईडी रहता है, ऑफिशियल मेल आईडी, उससे आपका क्वेश्चन भेज दिया जाता है डिफरेंट लोगों को, और फिर उनमें से जो चाहते हैं क्वेश्चन को फिलअप करके फिर हम लोग को मेल वापस भेज सकते हैं। तो ये हो गया आपके डाटा कलेक्शन। डाटा कलेक्शन क्या है, हम लोग जो इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं ये दो टाइप के होते हैं, एक हो गया आपका प्राइमरी, दूसरा हो गया आपका सेकेंडरी। प्राइमरी क्या है, जो हम लोग खुद से कलेक्ट करते हैं। सेकेंडरी क्या है, जो किसी दूसरे सोर्स से कलेक्ट किया जाता है। तो ये हो गया आपका डाटा कलेक्शन। फिर आते हैं हम लोग एग्जीक्यूशन ऑफ प्रोजेक्ट पे। एग्जीक्यूशन।
तो एग्जीक्यूशन से आप लोग क्या समझते हैं? ये वो टीवी का एग्जीक्यूशन नहीं कि किसको हैंगिंग किया जा रहा है उसके बारे में बात नहीं किया जा रहा है। एग्जीक्यूशन का मतलब यही है किसी काम को सही तरीके से करना है। तो एग्जीक्यूशन ऑफ द प्रोजेक्ट में क्या करते हैं हम लोग? एग्जीक्यूशन ऑफ द प्रोजेक्ट में हम लोग देखते हैं कि सही टाइम पे काम हुआ कि नहीं। जैसे डाटा कलेक्शन के लिए मैंने बताया कि हम लोग मान लीजिए मेल भेजते हैं, तो मेल जो रिसीव करने का टाइम होता है वो एक पर्टिकुलर टाइम तक वेट किया जाता है। ऐसा नहीं कि एक साल या दो साल मैंने वेट किया, ऐसा नहीं करना चाहिए, एक पर्टिकुलर टाइम तक वेट करना चाहिए। जितने भी स्टेप्स होते हैं, जितने भी स्टेप्स ऑफ Research होते हैं वो सब एक पर्टिकुलर टाइम में कंप्लीट करना चाहिए, तभी हम दूसरा स्टेप्स कर पाएंगे कि Research जो है एक टाइम पे कंप्लीट होना चाहिए, तभी उसका वैल्यू होता है। फिर यहाँ पर एग्जीक्यूशन में हम लोग को डाटा कलेक्शन जो है वो किसी देखना चाहिए कि गलत तरीके से ना हो। जैसे कि मान लीजिए मुझे दस ऑफिसर्स का डाटा कलेक्ट करना है कि उनका नाम क्या है, वो कौन सा काम करता है, पर मुझे दस ऑफिसर्स से बात नहीं करना, इसलिए मैं क्या करता हूँ पांच ऑफिसर्स से बात करता हूँ और बाकी जो पांच ऑफिसर्स है उनका डाटा मैं खुद से भर लेता हूँ। तो ये सब आपको नहीं करना है। तो एग्जीक्यूशन का मतलब क्या होता है, जो भी आपको प्रोजेक्ट दिया गया, जो भी आपका पीएचडी का प्रोजेक्ट है, उसे आपको सही तरीके से काम करना होगा, सही तरीके से एग्जीक्यूट करना होगा। उसके बाद आते हैं analysis of data. Analysis of data, analysis of data में क्या होता है, हम लोग के पास बहुत सारा इंफॉर्मेशन रहता है, वो बहुत सारा जो इंफॉर्मेशन है वो सब कुछ हम लोग रिपोर्ट में नहीं दे सकते। मान लीजिए मैं कोई प्रोजेक्ट बना रहा हूँ जहाँ पर मैं टाइगर्स के पॉपुलेशन के ऊपर इफेक्ट देख रहा हूँ जंगल के थ्रू, मतलब जंगल काटने से टाइगर्स का पॉपुलेशन डिक्रीज हो रहा है कि नहीं। इसके लिए मैंने क्या किया, मैंने जो लोकल लोग हैं उनसे बात किया। अब लोकल लोग से जो भी बात किया वो पूरा चीज मैं क्वेश्चन ईयर में नहीं दे सकता, मतलब अपने प्रोजेक्ट में नहीं बता सकता कि मैं किसी भी लोगों से बात करूंगा तो मेरा मेन जानने का क्या होगा। मेरा मेन टॉपिक मान लीजिए मैं उनसे जानना चाहता हूँ कि टाइगर्स का पॉपुलेशन डिक्रीज हुआ है कि इंक्रीज हुआ है, तो ये मेरा मेन क्वेश्चन है।
पर डायरेक्टली मैं लोकल लोगों से ये क्वेश्चन नहीं पूछ सकता, तब वो हो सकता है अनकंफर्टेबल हो जाए या फिर कुछ गलत आंसर बता दे या फिर वो आंसर देने में हेजिटेट करे। तो मैं उन्हें पहले कंफर्टेबल करूंगा कि आपका नाम क्या है, आपके फैमिली में कौन-कौन है, आप कब से यहाँ पर रहते हैं। तो ये सब इंफॉर्मेशन मैं पूछ के उन्हें पहले कंफर्टेबल करूंगा। पर ये सब मैं प्रोजेक्ट में नहीं दूंगा क्योंकि मेरे प्रोजेक्ट में ये सब इंफॉर्मेशन का कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। तो मैं सिर्फ जो मुझे इंफॉर्मेशन चाहिए, मान लीजिए मैं 10 लोगों से पूछता हूँ ये टाइगर्स के पॉपुलेशन पे इफेक्ट हुआ है कि नहीं, उनमें से मुझे सिर्फ 2 लोग बोलते हैं कि इफेक्ट हुआ है और बाकी 8 लोग जो है, बाकी 8 लोग मुझे बोलते हैं कि कोई इफेक्ट नहीं हुआ। तो ये जो इंफॉर्मेशन है यहाँ से यहाँ तक, ये जो इंफॉर्मेशन है यहाँ से यहाँ तक कि 10 लोगों से मैंने पूछा, उसमें सिर्फ 2 लोगों ने मुझे बताया कि इफेक्ट हो रहा है और 8 लोगों ने मुझे बताया कि इफेक्ट नहीं हो रहा है। इसी को सिर्फ मैं अपने प्रोजेक्ट में दूंगा क्योंकि यही सिर्फ इंपॉर्टेंट है at the point of view of project. तो यही आपको डाटा का एनालाइज करना होगा कि कौन सा इंपॉर्टेंट है और प्रोजेक्ट के लिए कौन सा इंपॉर्टेंट नहीं है, और फिर उसको प्रेजेंट करना होगा अकॉर्डिंगली। फिर आते हैं हाइपोथेसिस टेस्टिंग में। अभी आप लोग हाइपोथेसिस टेस्टिंग में ज़्यादा मतलब ज़्यादा टेंशन मत लीजिए, ऐसे ही मतलब एक रफ में बता दे रहा हूँ। हर एक टेस्टिंग को हम लोग डिटेल्स में समझेंगे और ये काफ़ी लंबा चैप्टर होगा, बाद के चैप्टर में हम लोग इसे समझेंगे, तो अभी आप लोग ज़्यादा टेंशन मत लीजिए इसके बारे में। तो हाइपोथेसिस टेस्टिंग में क्या होता है, आपने पहले का वीडियो देखा होगा तो वहाँ पर मैंने बताया कि हाइपोथेसिस हमें बन-, बनाना पड़ता है ताकि उसे टेस्ट किया जा सके। हाइपोथेसिस क्या होता है? हाइपोथेसिस एक स्टेटमेंट होता है। मान लीजिए मैंने एक स्टेटमेंट दिया है कि जंगल काटने से आपके शेरों के पॉपुलेशन के ऊपर इफेक्ट हो रहा है, तो ये हो गया मेरा हाइपोथेसिस। अब ये हाइपोथेसिस को प्रूव करने के लिए हम लोग को करना पड़ता है टेस्टिंग। अब ये बहुत सारे टेस्ट होते हैं, जैसे आपका chi square test, T test, Z test. उनके बारे में आपको डिटेल में नहीं समझना है, बस ये समझ लीजिए जो भी हाइपोथेसिस होता है उसे हमें टेस्ट करना पड़ता है, और टेस्ट में अगर पॉजिटिव रिजल्ट आया तब पॉजिटिव या फिर नेगेटिव रिजल्ट जो भी आया है उसे हमें रिपोर्ट में दिखाना पड़ता है। इसे आप कोर्ट केस में समझिए, कोर्ट केस में क्या होता है, हम लोग अपना जो ओपिनियन है वो मैटर नहीं करता है, पर हम लोग क्या प्रूफ कर सकते हैं वो मैटर करता है।
यही हाइपोथेसिस टेस्टिंग में यही होता है, जो ओपिनियन हम लोग का होता है उसे आपका प्रूफ करना पड़ता है, उसे जो प्रूफ किया जाता है उसी को बोला जाता है आपका हाइपोथेसिस टेस्टिंग। इसके बाद आएंगे जनरलाइजेशन और इंटरप्रिटेशन। जनरलाइजेशन और इंटरप्रिटेशन, इन दोनों को एक एक करके समझेंगे। तो ये दोनों क्या है, सबसे पहले समझते हैं जनरलाइजेशन क्या है। जनरलाइजेशन मतलब यही है कि मैं जो भी एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ या फिर जो भी रिसर्च का रिजल्ट बता रहा हूँ वो जनरल होना चाहिए। जैसे मान लीजिए मैं जो रिसर्च कर रहा हूँ कि फॉरेस्ट काटने से आपके टाइगर्स के ऊपर, पॉपुलेशन के ऊपर इफेक्ट पड़ता है कि नहीं पड़ता है, तो ये मैं मध्य प्रदेश में कर रहा हूँ। तो मान लीजिए इंडिया में अगर मैं कोई रिसर्च कर रहा हूँ और इंडिया में मैं कोई उस रिसर्च का रिजल्ट देता हूँ, मान लीजिए मेरा रिसर्च का जो रिजल्ट है वही सेम रिजल्ट आना चाहिए जब कोई दुनिया के दूसरे कोई कोने में करेगा। मान लीजिए आप लोग का साउथ अफ्रीका में कोई सेम एक्सपेरिमेंट कर रहा है, सेम रिसर्च कर रहा है, तो उसका भी सेम रिजल्ट आना चाहिए। यही होता है आपका जनरलाइजेशन। मतलब आप जो भी रिसर्च कर रहे हो उससे जो भी रिजल्ट मिल रहा है वो आपके पूरे दुनिया में अप्लाई होना चाहिए, ताकि रिसर्च का जो रिजल्ट है वो अलग-अलग ना आए और उसी से आपका प्रोजेक्ट जो है एक्सेप्ट किया जाता है। क्योंकि आप अगर रिसर्च करोगे और सही तरीके से करोगे तो दुनिया का नियम सभी जगह में सेम होता है। फिर आता है इंटरप्रिटेशन। इंटरप्रिटेशन में हम लोग ने थोड़ी देर पहले ही पढ़ा था, ये आपको याद होगा तो। इंटरप्रिटेशन में हम लोग ने क्या पढ़ा था कि दो लोगों ने बोला कि जंगल काटने से शेरों के ऊपर इफेक्ट हो रहा है, और आठ लोगों ने कहा कि जंगल काटने से शेरों के ऊपर इफेक्ट नहीं हो रहा। तो इससे मैं इंटरप्रेट क्या करूंगा कि जंगल जो कम हो रहे, जंगल और टाइगर्स के पॉपुलेशन के बीच कोई भी रिलेशन नहीं है, ये इफेक्ट नहीं हो रहा है। तो यही होता है इंटरप्रिटेशन। जो अभी आपने डाटा कलेक्शन किया है, डाटा को एनालाइज करके आप जो भी समझे हैं उसे इंटरप्रेट करना है, उसे अपने नॉलेज में ट्रांसफर करना है, ताकि रिपोर्ट कॉन्साइज हो सके और समझा जा सके कि रिपोर्ट में रिजल्ट क्या निकला है। तो यही होता है इंटरप्रिटेशन।
फिर लास्ट में है आपका प्रिपरेशन ऑफ द रिपोर्ट और थीसिस। तो लास्ट में आता है आपका प्रिपरेशन। तो यही तो प्रिपरेशन ऑफ द रिपोर्ट में क्या होता है, जितने भी मैंने स्टेप्स बताए उनको आपका ऑर्गेनाइज करना पड़ता है, उनको स्टेप्स में रखना पड़ता है, और ताकि वो प्रेजेंटेशन अच्छा हो सके, जितना भी इंपॉर्टेंट डाटा है वो सब इंफॉर्मेशन आपका प्रेजेंट किया जा सके। यही होता है आपका प्रिपरेशन ऑफ द रिपोर्ट। तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट है जिन्हें हमें हमेशा ध्यान रखना चाहिए। पहला इंपॉर्टेंट पार्ट है इंट्रोडक्शन। मतलब आप जिस चीज़ के बारे में रिसर्च कर रहे हो उसका इंट्रोडक्शन देना चाहिए। टाइगर्स के पॉपुलेशन के ऊपर, जंगल क्यों काटा जा रहा है इसके ऊपर, तो यही होता है आपका इंट्रोडक्शन। उसके बाद हम लोग देखेंगे summary of finding. Summary of finding, तो आपने जो भी रिसर्च किया, आप जो भी फाइंड आउट किया है वो सब आपको देना पड़ता है। जैसे हम लोग जो रिसर्च कर रहे थे कि जंगल और शेरों के ऊपर इफेक्ट पड़ता है कि नहीं, तो समरी हम लोग को क्या मिला कि जंगल काटने से टाइगर्स के पॉपुलेशन के ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो ये हो गया हम लोग का समरी। इसके बाद है आपका मेन रिपोर्ट। तो मेन रिपोर्ट में क्या रहता है, जितना भी आपने डाटा कलेक्शन किया, जैसे भी आपने टेस्टिंग किया, वो सब आपको प्रेजेंट करना पड़ता है। और फोर्थ है आपका कंक्लूजन। तो इस रिपोर्ट से आपको क्या लगता है, यही होता है आपका कंक्लूजन। तो प्रिपरेशन में ये सब चार चीज़ें जो है बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। बाकी आपको स्टेप्स जो है वो तो फॉलो करना पड़ता है, पर ये चार चीज़ें भी आपके दिमाग में रहना चाहिए जब भी आप अपने रिपोर्ट जो है वो प्रेजेंट करते हो। इसके बाद हम लोग देखेंगे क्राइटेरिया ऑफ गुड रिसर्च। एक अच्छा रिसर्च के लिए क्या-क्या हम लोग को फॉलो करना चाहिए। गुड रिसर्च क्राइटेरिया, तो इसमें अगर पहला स्टेप देखा जाए गुड Research सिस्टमैटिक होता है। सिस्टमैटिक मतलब जितने भी हम लोग ने स्टेप्स पढ़ा है वन आफ्टर अनदर सही तरीके से दिखाना चाहिए। ये सब तो हम लोग ने पहले भी पढ़ा था, बस यहाँ पर बुक में फिर से दिया हुआ है, इसलिए एक बार रिवाइज कर लेते हैं। सिस्टमैटिक क्या है कि सही तरीके से उसे प्रेजेंट करना चाहिए, जैसे स्टेप वन फिर स्टेप टू स्टेप थ्री ऐसे करके प्रेजेंट करना चाहिए। तो ये हो गया आपका सिस्टमैटिक। फिर है आपका लॉजिकल। लॉजिकल मतलब क्या हो गया? लॉजिकल मतलब <laughs> लॉजिकल होना चाहिए। लॉजिकल का मतलब क्या बताओ, जैसे मान लीजिए कि आप बाहर देखते हो और बाहर क्या देखते हो कि बहुत सारे क्लाउड्स है, तो आपको क्या पता चलेगा कि रेनफॉल होने वाला है। ये हो गया आपका लॉजिकल। मान लीजिए आप देख रहे हो कि जंगल जितने का जंगल जितने भी काटे जा रहे हैं तो टाइगर्स का पॉपुलेशन डिक्रीज हो रहा है, तो आप लॉजिकल तरीके से क्या सोचोगे कि जंगल काटने से और टाइगर के पॉपुलेशन के बीच में एक रिलेशन है, तो ये हो गया आपका लॉजिकल। फिर है आपका जो Research होता है वो होता है empirical. Good research is empirical. Empirical का मतलब क्या है? एम्पेरिकल का मतलब है रियल लाइफ, जो आप सामने देखते हो उसी चीज को बताते हो। जैसे आप जो प्रूव कर पाते हो टेस्टिंग में आपको जो भी आंसर मिलता है, जो भी आप डाटा गैदर करते हो, तो रियल लाइफ में जो भी होता है, जो सच्चाई में होता है, ऐसा नहीं है कि आप जो सोचते हो सब्जेक्टिव मैटर है वो, आप ऑब्जेक्टिव होके जो भी आपको दिखाई देता है, जो भी आपको रिजल्ट मिलता है, वही आप रिपोर्ट में प्रेजेंट करते हो, वही है आपका एम्पेरिकल। और चौथा है गुड Research इज रेप्लिकेबल। तो रेप्लिकेबल वही है आपका जनरलाइजेशन, मतलब आप जो भी रिपोर्ट करते हो, जो भी Research करते हो, उसका जो रिजल्ट आया है वो रेप्लिकेबल होना चाहिए। यही देखिए, जैसे मान लीजिए मैं इंडिया में कोई एक्सपेरिमेंट करता हूँ, कोई Research करता हूँ, उसका जो रिजल्ट है वो आपके अफ्रीका में भी सेम होना चाहिए, वही हो गया आपका रेप्लिकेबल। इसके बाद है आपका problems encountered by researchers in India. तो ये तो आपका कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, ये एक थ्योरी बेसिस पे है और आपको वैसे भी क्वेश्चन नहीं आता है इसमें से, पर किताब में दिया हुआ है और किताब से ही हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं, तो इसको भी एक बार बता देता हूँ।
तो प्रॉब्लम्स क्या होता है of the researchers in India? तो पहला प्रॉब्लम है कि हम लोग को बजट नहीं मिलता है। जितना आपके फॉरेन में खर्चा किया जाता है उतना बजट नहीं मिलता है। और कोई भी रिसर्च को सही तरीके से अगर हम लोग करना चाहे तो उसमें काफ़ी सारा खर्चा होता है। तो सबसे पहला प्रॉब्लम क्या है कि सही तरीके से हमें बजट नहीं मिलता। फिर जितने आपके रिसर्च के फैसिलिटीज़ होते हैं उतने आपके हाईटेक नहीं होते जितने फॉरेन कंट्रीज़ में होता है। और रिसर्च को उतना ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं दिया जाता है इंडिया में, क्योंकि आप अगर अपनी पूरी ज़िंदगी रिसर्च करना चाहो तो वो काफ़ी मुश्किल हो जाता है। वहीं बाहर के कंट्रीज़ में अगर आप जाओगे और बाहर के कंट्रीज़ में आप ऐसा रिसर्च पूरा काम करना चाहोगे तो वहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा एक्सेप्ट किया जाता है। यहाँ पर भी रिस्पेक्ट किया जाता है और एक्सेप्ट किया जाता है, और वहाँ पर आपके फैसिलिटीज़ और किताब इंफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा मिलता है। तो यही होता है कुछ problems of the researchers in India. अगर हम लोग 10 साल पहले देखें, 20 साल पहले देखें तो ये प्रॉब्लम और ज़्यादा था। हम लोग आस्ते आस्ते इंडिया ये सब प्रॉब्लम से दूर हट रहा है और हम लोग रिसर्च को इम्पोर्टेंस दे रहे हैं। आई होप अगले 10 साल में हम लोग और भी आगे बढ़ जाएंगे। तो ये एक थ्योरी बेसिस है और ये आपके एग्जाम में नहीं आएगा, फिर भी मैंने एक आपको ये बता के रखा। तो इसी के साथ हम लोग का जो इंट्रोडक्शन है, पहला चैप्टर है आरसी कोठारी सर के बुक से, वो हम लोग कंप्लीट कर देते हैं। और इसके बाद हम लोग सेकंड चैप्टर पे जाएंगे। एक सेकंड में सेकंड चैप्टर का नाम देख लेता हूँ। सेकंड चैप्टर है डिफाइनिंग द रिसर्च प्रॉब्लम। तो ये जो नेक्स्ट वीडियो है वहाँ से स्टार्ट करेंगे हम लोग पहला part defining the research problem. तो थैंक यू सो मच ये वीडियो देखने के लिए, और मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में।